सिक्क शहर में रहने वाली नाबालिक बीते चार दिनों से लापता है परिवार को नाबालिक का किड्नेप होने की आशंका है परिवार ने सोमवार को शहरवासियों के साथ मिलकर SP होफिस पर प्रदशन किया परिवार और शहरवासियों ने दो दिन में कारेवाई नहीं होने पर धन्ने की चेतावनी भी दी है भाजपा युवा नेता रतनलाल सेनी ने बताया कि रादक पुरा इलाके से 17 अगस्त से नाबालिक लापता है जिस तरह से राजस्तान में महिला अत्याचार की गटनाएं बढ़ रही है ऐसे में परिवार को आशंका है कि उसका किड्नेप भ करना शूरू करना होगा है सतर अतारी को शाड़े नो दुसमें से गाईव है और पूरे परिवार को उसके अपरन क्या संग का है और कहीं ने को जिस पर घटना है रास्तान में गटना जाए तो कोई नहीं भी हो जाए उसी को लेकर परिवार जिन चार दिन से खाना भी निका है सब लोगों ने आज दॉदेन हैं होगी उसका परिवार पुरा फ्राम maior और साथ हम सब लोग इंके साथ कड़े हैं और अम आप मीडिया की दवारा भी मांग करते हैं तुरंद दायन देवे क्योंकि छोटी बच्ची उसकी साथ कोई भी गठना कर सकती है इसलिए तुरंद इस पर द्यान देवे बच्ची को तुरंद बरामत करे परिवाजन को सोपे उसी को लेकर हम परिवाजन के साथ आएं आपको क दिमार भी बच्ची चल रही है लेकिन उनके साथ ही गठना गठी है और पूरे परिवार को असंग हमने जो भी खिलू है उनको दिये हैं उनके परिवार दिनमारे साथ में हमने उपर पूलिस दिखार से मिलकर नहीं है